काथ बन bon मैं यहां पर आपको कुछ एग्जामब दूंगा तौ adjourn तौँ आप्लिकेशन अफής置 एग्जाम्पीर लोग मोशन नाउ स्टुडेंट एस यू कन सी दा अनिमेशन यहां पर जो एक कैचर कैच करता है और कैच करने के बाद अपना हैंड को पीछे की तरफ बैक लेकि जाता है कैचर मोशन भाद ऑन केचिंग फास्ट ऐसा वह क्यों कर रहा है तो ऐसा हम देखते हैं कि एसा क्यों होता है क्योंकि हम जानते हैं कि फोर्स डारेक्टली प्रपोर्शनल तूज़ा चेंज इन ओमेंट अब यहां पर क्या कर रहा है पीछे की तरफ ले जाने से टाइम क्या हो अब जब time increase होगा तो यहां पर आप देख रहे हैं force क्या है inversely proportional to the time तो time increase करने से जो ball हाथ पर force लगा रही है ball क्या करेगी hand पर strike करेगी उसके this is the hand say this is the hand of the striker जब ball यहां पर strike करेगी तो ज़्यादा force अगर strike करती है तो injury ज्यादा होगी चोट ज्यादा लगी तो इसे लिए वो पीछे ले जाकर अपने हाथ को time को क्या करता है decrease कराता है तकि चोट कम लगे force कम लगे same concept is student क्या होता है जब seat belt को use करते हैं car में क्यों करते हैं क्योंकि जब आप suddenly break लगाएंगे suddenly break लगाने से तो हमने देखा हमारी tendency क्या होती है motion में हम आगे की तरफ जाएंगे आगे की तरफ motion करेंगे और जब आगे की तरफ motion करेंगे तो जो seat belt है वो seat belt हमारा time जो है increase करा देती है stop कराने से तो यहां भी जो है changing momentum का concept और अगर हम देखें जब jumper क्या करता है jump किस पर करता है send पर करता है आप देख सकते है high jumper जब send पर करता है send पर करने से क्या होता है यह अगर send की layer है जब वो इस पर jump करेगा तो यह थोड़ा सा press हो जाती है नीचे की तरह तो उससे क्या होता है time of jumping time to touch time to touch ground time to touch ground क्या होता है increase हो जाता है और उससे force क्या inversely proportional to the time यानी change of momentum में time बढ़ जाएगा तो change of momentum कम हो जाएगा force भी कम हो जाएगी यहाँ पर तो जो है injury कम होगी jumper को otherwise अगर hard surface पर land करा है तो वहाँ पर क्या होगा press नीचे की तरफ नहीं होगा injury जादा होगी jumper को तो यह कुछ example थे हमारे second lock motion पर देज़ेगे